दिली जैपूर हाईवे पर शनिवार दोपहर एक बड़ा हादिसा होते होते टल गया खरीब 30 फीट उचे ओवर ब्रिस की रेलिंग को तोड़ते हुए ट्रोला नीचे सर्विस लेन पर आकर गिर गया हाला कि गनीमत ये रही कि उस वक्त सर्विस लेन पर कोई अन्यवाहन नहीं था बरना बड़ा हादिसा भी हो सकता था वहीं कड़ी मश्रकत के बाद ट्रोला के चालक को सुरक्षित बाहर निकाल कर अस्पताल में भरती करा गया है ये हादिसा तकरीबन दो बजे हुआ जब एक टायलों से भरा हुआ ट्रोला जैपूर की तरफ से दिल्ली के लिए जा रहा था करीब 30 फीट की उचाई से ट्रोला गिरने के कारण जोरदार धमाका हुआ धामाके की आवास सुनकर आसपास के लोगों की सांसे फूल गए लोगों की भीड मौके पर पहुँची तो ट्रोला पलटा हुआ था और चारो तरफ धुल का गुबार था शुरुआत में किसी के दबने की भी आशंका थी लेकिन जैसे ही ट्रोला को क्रेन से हटा गया तो पता चला कि ट्रोला का चाला की उसके अंदर फसा हुआ है पुलिस ने बताय कि ट्रोला के चाला को भी सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया उसे मामूली चोट आई है जिसके चलते उसे अस्पताल में भरती कराया गया है बता दें कि हादिसे के कारण हाईवे की सर्विस रोड कुछ वक्त के लिए ब्लॉक हो गई वहीं सूचना के बाद हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस के अलावा कसोला थाना पुलिस भी मोके पर पहुची क्रेन की मदद से ट्रोला को साइड में किया गया जिससे सर्विस रोड पर ट्रैफिक फिर से सुचारू हो पाया पुलिस हादिसे की जांच कर रही है हादिसे की असली वजह ट्रोला चाला के बयान दर्ज होने के बाद पता चलेगी रेवाडी से महेंद्र पंजाब केसरी टीवे हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकान को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद